प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बोल आइकोन दबाना ना बोलें मैं है स्लामुदिन खार और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स नभी मुंबई की तलोजा पुलिस ने पनवेल इस्टेशन परिसर में सो रहे माता पिता के बाजू से दो साल के बच्चे को चुरा ले जाने वाली महिला को गिरफ्तार कर बच्चे को परिजनों को हवाले कर दिया है तलोजा पुलिस स्टेशन के कॉंस्टिबल संदेश उतेकर को जानकारी मिली थी कि भिंगार वाड़ी आधिवासी पाड़े में एक महिला बच्चा चुरा कर लाई हैं। उन्होंने ये जानकारी अपने वरिष्ट अधिकारियों को दी जिसके बाद ये जानकारी तलोजा पुलिस स्टेशन के वरिष्ट पुलिस रिच्छक जितेंद्र सुनावने ने पनवेल तालुका पुलिस स्टेशन के वरिष्ट पुलिस रिच्छक रविंद्र दौंडकर को महिला को हिरासत में ले कर पुष्टाच की तो उसने कबूल कर लिया कि वह बच्चा चुरा कर लाई है और उसे अपने कमरे में छ्छिपा कर रखा Meyer जिसके बाद पुलिस पनवेल रेलवे स्टेशन से संपर कर उन्हें इस पूरी घटना के बारे में जानकारी दी और उस बच्चे के परिजनों को खुजने में मदद मागी रेलवे पुलिस ने वहाँ जाकर पूस्टाज कि उन्हें एक महिला और पुलिस ने बताया कि राध से उनका बच्चा के विवेक पांसरे ने दी है आपको सुनाते हैं कल शाम को हमारे तोजा पुलिस टेशन के वरिष्ट पुलिस निरिक्षर जीतंद्र स्वनों ने इनको एक माहित मिली थी कि पन्वेल तालुका में बेंगारवाडी परिसर में एक महिला ने एक छोटे बच्चे को चुरा कर ल इसमें एक टीम फॉर्म करके पिंगारवाडी में टीम बेजी वापे लोकल पुलिस पाडिल है उसने भी इसमें उसको बहुत अच्छी से मदद की और महिले को महिला को लोकेट किया महिला ने एक छोटे बालक को दो साल के बालक को जो चुरा के लाया था उसमें घर में अब जय में लेया और उसके बाद उसकी इंक्Wiर करते हुए एक पता चला कि पंवैल यहां पुहीं पुलिस्टेशन के हदमेसे एक छोटे बाचों को किन्हों ने रात पूरा दीन उसके साथ था उसके बाद हमने और टास धिया थो रेलवे पूलिस्टेशन में要 डुना ग लोगों ने ये बालत और ये महला रेल्वे पुलिस्टेशन के हवाले किया है और आगे के तपास रेल्वे पुलिस्टेशन कर देए